Hello friends, welcome to our channel stitching with Reena. Friends, आज मैं आपको 40 size ke 4 tucks वाले blouse ki cutting karna बताएंगे। तो ये है अस्तर और ये है इसका मेन फैब्रिक। पहले हम इसको अस्तर पे कट करेंगे, उसके बाद हमें इसे मेन फैब्रिक पे भी कट कर लेना है। तो इसके लिए जो मैंने अस्तर लिया है वो 80 सेंटीमीटर है और इसमें हमें 40 size का ब्लाउज कट करना है। तो इसकी लंबाई रहेगी 14 इंच और जो इसका साइज़ है वो है 40 इंच। कमर है इसकी 34 इंच यानी कि 34 इंच। शोल्डर इसका रखना है 6 इंच। आर्म होल भी हमें 6 इंच ही लेना है और जो फ्रंट नेक है वो है 6 इंच। बैक नेक हमें रखना है 9 इंच का। स्लीव लेंथ इसकी रखनी है हमें 8 इंच की। तो इसी मेजरमेंट से ही हम इसकी cutting करेंगे। तो सबसे पहले इसको खोल के डबल फोल्ड में ऐसे कर लेंगे। हमें फ्रंट और बैक पार्ट को अलग-अलग कट करना है। तो यहाँ पे मैंने इसको डबल फोल्ड में बिछा लिया है। यहाँ पे जो भी कपड़ा तिरछा है उसको हम इस तरह से सीधा करके कट कर देंगे। अब यहाँ पे हम सबसे पहले बैक पार्ट की cutting करेंगे। इसकी लंबाई हमें रखनी है 14 इंच। 1 इंच हम मार्जिन के लिए ले लेंगे। दोनों साइड के लिए आधा आधा इंच हमें ले लेना है। तो हमने 15 इंच पे निशान लगाया। शोल्डर हम लेंगे 6 इंच, तो 6 इंच पे हम निशान लगाएंगे। सीधा कर लेंगे इस तरह से इसको। आर्म होल भी हमें 6 इंच ही लेना है, तो यहाँ पे भी हम 6 इंच पे निशान लगा लेंगे। साइज है इसका 40 इंच, उसका हमें यहाँ पे चौथाई हिस्सा लेना है जो कि होगा 10 इंच। तो 10 इंच पे यहाँ पे हम निशान लगा लेंगे। इसको भी ऐसे सीधा कर लेंगे। बाहर की साइड में हमने जो लिया है वो हमारा मार्जिन हो जाएगा। कमर है 34 इंच, उसका चौथाई होगा 8.5 इंच। 1.5 इंच हम ले लेंगे tucks पॉइंट के लिए। तो यहाँ पे भी हमने 10 इंच पे ही निशान लगा लिया और इस निशान को इस तरह से सीधा कर लेंगे। अब यहाँ पे हमें इसके नेक का निशान लगाना है। नेक विड्थ हमें रखनी है 2.5 इंच और ये है बैक नेक। बैक नेक की जो डीपनेस रखनी है वो रखनी है 9 इंच। तो 9 इंच पे ऐसे निशान लगाएंगे और इस तरह से यहाँ पे हमें बॉक्स बना लेना है। इसके बाद यहाँ पे हम इसमें नेक का शेप दे देंगे। तो यहाँ पे अंदर की साइड में यहाँ पे हमने थोड़ा सा नेक की ब्रॉडनेस बढ़ा के रखी है और जो हमारा शोल्डर वाला साइड है वहाँ पे मैंने 2.5 इंच ही लिया है। तो इस तरह से मैंने नेक का शेप दे दिया। अब यहाँ पे हम tucks पॉइंट के लिए निशान लगाएंगे। तो एक निशान मैंने लगाया 4.5 इंच पे और tucks भी हमें 4.5 इंच का ही डालना है। आधा इंच हमारा मार्जिन का हो जाएगा। तो यहाँ पे हम 5 इंच पे इस तरह से इसको सीधा कर लेंगे और जो हमारा tucks रहेगा वो 1.5 इंच का रहेगा। तो इस तरह से दोनों साइड से मिलाते हुए 1.5 इंच पे निशान लगाते हुए इस तरह से हमें tucks का शेप दे देना है और आधा इंच यहाँ पे हमारा मार्जिन में चला जाएगा।
अब इसके बाद यहाँ पे हम आर्म होल का शेप देंगे। तो बैक आर्म होल को हम डेढ़ इंच से शेप देंगे, डेढ़ इंच पे निशान लगाएंगे और यहाँ से इस तरह से हमें आर्म होल का शेप दे देना है। अब इसी शेप में हम इसकी cutting कर लेंगे। थोड़ा सा आर्म होल को डाउन करते हुए ही हमें कट करना है और इस तरह से मैंने इसको कट कर लिया है। अब ये जो कपड़ा है इसको ऐसे ही रखा रहने देंगे और इसके ऊपर हमें बैक वाले पार्ट को रख लेना है इस तरह से। तो हमें इसको आधा इंच ऊपर करके ही रखना है क्योंकि हमारा जो फ्रंट पार्ट रहेगा वो आधा इंच हमें बढ़ा के ही कट करना है। तो इस तरह से मैंने देखिए आधा इंच बढ़ाते हुए इसको रख लिया है। अब यहाँ पे हम आर्म होल से इस तरह से शेप में निशान लगा लेंगे और यहाँ पे हम शोल्डर तक ही लगाएंगे। इसके बाद इसको हम हटा देंगे। अब ये जो निशान लगाया है यहाँ से हमें फ्रंट नेक का निशान लगा लेना है। तो फ्रंट नेक हमें रखना है सिक्स इंच का। इस तरह से सिक्स इंच पे निशान लगा के बॉक्स बना लेंगे और यहाँ पे हमें इस तरह से शेप दे देना है। आप चाहें तो अंदर के साइड से इसकी ब्रॉडनेस थोड़ा सा बढ़ा भी सकते हैं। और जो हमारा आर्म होल रहेगा फ्रंट वाला वो भी हमें आधा इंच इस तरह से डाउन करके ही निशान लगाना है। ये मैंने निशान लगा लिए हैं। अब यहाँ पे हमें इसके tucks पॉइंट के निशान लगाने हैं। तो यहाँ से हमें tucks पॉइंट का निशान लगाना है दस इंच पे। नेक से मिलाते हुए दस इंच पे निशान लगाना है। और यहाँ पे इसका जो मार्जिन है उसको भी हम सीधा कर लेंगे। ये मैंने इसको भी सीधा कर लिया, ये हमारा सिलाई मार्जिन हो जाएगा। जो तिरछा कपड़ा है उसको भी हम कट करके सीधा कर लेंगे। और यहाँ पे जो हमारा ये tucks पॉइंट आएगा वो आएगा ढाई इंच का। ढाई इंच से इसको सीधा करेंगे। इसके बाद हम यहीं से मिलाते हुए दो इंच पे एक और निशान लगाएंगे। फिर से इसको ऐसे ही मिलाते हुए दो इंच पे एक और निशान लगा लेंगे। और यहाँ पे हमें इसकी फिटिंग का भी निशान लगा लेना है जो कि होगा दस इंच। तो यहाँ पे दस इंच पे निशान लगाते हुए इसको भी सीधा कर लेंगे। और यहाँ पे जो हम हाई हुक की पट्टी के लिए मार्जिन लेते हैं उसको मैंने पहले ही ऐड करके ही लिया था। अब एक निशान हमें दो इंच पे फिर से ऐसे लगा लेना है। अब ये जो हमने चारों निशान लगाए हैं इन निशानों को इस तरह से सीधा करना है। इस निशान को इस साइड से ऐसे सीधा करना है और ये वाला जो निशान है इसको हमें आर्म होल वाले साइड से ऐसे मिलाना है। तो देखिए कुछ इस तरह से ये निशान लगाने हैं। और ये वाला जो हमारा tucks पॉइंट है ये हमारा रहेगा डेढ़ इंच का। तो दोनों साइड से मिलाते हुए हम डेढ़ इंच पे निशान लगा लेंगे और इस तरह से ये वाला जो tucks है बन के आएगा। बाकी जो हमारे tucks पॉइंट हैं वो हमारे आधा आधा इंच के ही बनेंगे। अब इसी शेप में हमें इसकी भी cutting कर लेनी है।
तो यहाँ पे इसको भी मैंने कट कर लिया है और ये जो नेक से पट्टी निकली हुई है इसको भी ऐसे सीधा कर लेंगे तो ये जो हमारी हाई हुक की पट्टियाँ होती हैं उसमें काम आ जाएगा। अब यहाँ पे देखिए ये जो साइड में जॉइंट है इसको भी हम खोल देंगे और इसके बाद ये जो निशान है इन्हें हम थोड़ा सा डार्क कर लेंगे और दूसरे साइड में भी इसी बराबर से निशान लगा लेंगे। तो इस तरह से हमारे जो फ्रंट और बैक पार्ट हैं वो कट के रेडी हो गए हैं। अब ये जो कपड़ा बचा हुआ है इसमें हमें इसके आस्तीन की cutting करनी है। तो इसको हम फोर फोल्ड में फोल्ड कर लेंगे और यहाँ पे हमें आस्तीन की लंबाई जो रखनी थी वो रखनी थी एट इंच। तो देखिए यहाँ पे एट इंच ही आया है। तो एक इंच तो हमारा मार्जिन में चला जाएगा तो सेवन इंच ही बचेगा। तो आप चाहे मेन फैब्रिक पे इसे बढ़ा के एट इंच कर सकते हैं। तो हम यहाँ पे इसको मेन फैब्रिक पे बढ़ा के ले लेंगे। अब यहाँ पे देखिए इसको चौड़ाई में भी कम आ रहा, तो जो हमने ये सीधा निशान लगाया है इस निशान से हम इसको कट कर लेंगे। और ये जो साइड से कपड़ा निकला हुआ है इस कपड़े को हम रखते हुए इसकी चौड़ाई बढ़ा लेंगे। तो देखिए टू पार्ट ये हैं और टू पार्ट हमारे ये हो गए। तो इस तरह से रखते हुए ये फोर पार्ट हो गए। इनको हमें यहाँ पे ऐसे रख लेना है। आधा इंच हमें इस तरह से इसके ऊपर चढ़ाते हुए रखना है जो कि मार्जिन में जाएगा। अब यहाँ पे हम इसमें इसकी फिटिंग का निशान लगाएंगे। तो हमें यहाँ पे लेना है साढ़े आठ इंच। साढ़े आठ इंच पे हमने ये निशान लगाया। इसे हमें तीन इंच डाउन करना है और जो मोहरी वाला साइड रखना है वो रखना है सिक्स इंच का। सिक्स इंच पे हम निशान लगा लेंगे और यहाँ पे देखिए मार्जिन हमारा आ जाएगा। ऊपर की साइड में ही हमें मार्जिन अलग से ऐड करना है और इसको हम यहाँ से मिला देंगे। इसके बाद यहाँ पे हम मार्जिन ले लेंगे। अब यहाँ पे हमें इसमें आस्तीन का शेप दे देना है। तो देखिए यहाँ पे ये मैंने आस्तीन का शेप भी दे दिया है। इसी शेप में हम इसको कट कर लेंगे। इस तरह से हमें इसको कट कर लेना है और ये जो कपड़ा निकला हुआ है इसको हम यहाँ पे जोड़ के इसकी चौड़ाई बढ़ा लेंगे। यहाँ पे ये जो जॉइंट है इसको भी खोल देंगे और जो हम फ्रंट पार्ट में गहराई कट करते हैं उसे हम बाद में कट कर लेंगे। तो इस तरह से हमारा जो ब्लाउज है इसकी cutting हो गई है। I hope आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी। अच्छी लगी हो तो लाइक शेयर और सब्सक्राइब भी करिएगा। कमेंट में भी बताइएगा। Thanks for watching my video.